गहरे जंगल के किनारे एक छोटी सी खूबसूरत गांव था। वहां एक नानी chidiya रहती थी, जिसका नाम था टुनी। वह बहुत ही ध्यान से अपने बच्चों को पालती थी और हर संभव प्रयास करती थी कि वे सुरक्षित रहें। टुनी का एक बेटा था, जिसका नाम था छोटा चिड़ौला। वह अपनी माँ के साथ हमेशा खेलता और घूमता रहता था। टुनी उसे नेक आदतें सिखाती और उसे जंगल के नियमों का पालन करने की शिक्षा देती। एक दिन टुनी ने छोटे चिड़ौले को सिखाया कि कैसे उसे खाना खोजना है। वे दोनों मिलकर जंगल के चमकदार सफर पर निकले। चिड़ौला ने बहुत सारे मजेदार खेल खेले और फिर खाना ढूंढने का काम शुरू किया। उसने धीरे-धीरे खाना खोजते हुए अच्छे से खाने की जगह पर पहुंचा। टुनी ने उसे प्रशंसा की और कहा, तुमने बहुत अच्छा काम किया है, मेरे बेटे। यह तो तुम्हारी मेहनत का फल है। वक्त बीतता रहा और छोटे चिड़ौले की शिक्षा और संगत ने उसे एक बहादुर और समझदार chidiya बना दिया। वह अपनी माँ की सेवा में हमेशा तत्पर रहता और जंगल के वन्य जीवों की रक्षा करता। एक दिन गांव में एक भयंकर आग लग गई। आग की लपटें तेजी से बढ़ रही थी और गांव के जंगल को भी ले रही थी। टुनी ने तुरंत अपने बच्चे को बताया और सभी चिड़ियों को संगठित किया। वे मिलकर आग बुझाने के लिए प्रयत्नशील हुए। छोटे चिड़ौले ने भी अपनी मां की मदद की और आग को बुझाने में सहायक हुआ। उसने अपनी विवेकपूर्ण बुद्धि का उपयोग करके जलने वाले पेड़ों को बचाया और आग को नियंत्रित किया। अंत में उन्होंने सभी जंगली जानवरों को सुरक्षित कर लिया और गांव को बचा लिया। उनकी साहसिकता और समर्थन ने आग को बुझाने में मदद की और उन्होंने अपनी मां के बारे में गर्व से महसूस किया। टुनी ने देखा कि उसका बेटा एक बहादुर और साहसी चिड़ौला बन गया है। उसने अपने बेटे को गले लगाया और कहा, तुमने बहुत ही अच्छा काम किया है, मेरे बेटे। तुम्हारा साहस और निश्चय हमेशा तुम्हारे साथ है। इस कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि मां बेटे के बीच विशेष संबंध होते हैं। एक मां की प्रेरणा और समर्थन के बिना बच्चा कभी भी सफलता नहीं प्राप्त कर सकता।
Comment, share and subscribe my channel for cartoon video.